We are bear market apps, Phoenix on our side, we riding dust.
Hey guys, this is your host Hitesh Malviya and I welcome you all to my YouTube channel. आज के वीडियो हम बात करने वाले हैं DeFILlama के बारे में। DeFiLlama को मैं आपको डिटेल में समझाने वाला हूँ कि ये टूल कैसे आप यूज़ कर सकते हो और इस टूल को यूज़ करके कैसे अपॉर्चुनिटी आप फाइंड आउट कर सकते हो DeFi के अंदर और airdrop भी हंट कर सकते हो, कौन-कौन से प्रोटोकॉल airdrop करने वाले हैं उसका डेटा भी इसमें मिल जाता है। तो इसको थोड़ा गो थ्रू करेंगे, उसमें क्या-क्या फीचर्स है, कौन-कौन से मैट्रिक्स ये प्रोवाइड करता है जो यूज़फुल हो सकती है, किस टाइप से आप इस टूल को अच्छे से यूज़ कर सकते हो, उसके बारे में बात करेंगे। तो make sure you watch this video till the end, also make sure you subscribe to my YouTube channel so you don't miss any future update. इसमें आज हम आ, सारे सेक्शंस कवर करने वाले हैं, जो जो इसमें इंपॉर्टेंट डेटा ये प्रोवाइड करते हैं उसके बारे में मैं थोड़ा शेयर करूँगा अपने इंसाइट और कैसे आप यूज़ कर सकते हो मैं आपको बताऊँगा। तो इसके dashboard अगर आप लेफ्ट साइड में देखोगे तो DeFi का है, यील्ड्स का है, डेक्स मेटा एग्रीगेटर का आपको दिखेगा, बोरो एग्रीगेटर का दिखेगा, सी एक्स ट्रांसपेरेंसी का है, लिक्विडेशन का है, वॉल्यूम का है, फीस रेवेन्यू है, रेज है, स्टेबल्स है, hacks है और A T H liquid staking है। तो यहाँ पे काफ़ी डिफरेंट dashboard ये यहाँ पे प्रोवाइड की गए और ये dashboard अपडेट करते जाते हैं, नए dashboard भी ऐड करते हैं। जैसे सी एक्स ट्रांसपेरेंसी का dashboard उन्होंने दो महीने पहले ऐड किया था और A T H liquid staking का dashboard भी काफ़ी नया ऐड किया गया है। रेजेस का भी dashboard तीन चार महीने पहले ही ऐड किया, तो हर महीने कुछ ना कुछ आपको नया देखने को मिलता है। तो काफ़ी इवॉल्विंग ये प्लेटफॉर्म है और काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है यहाँ पे। तो अगर DeFi वाले सेक्शन में जाते हैं तो सबसे पहले ओवरव्यू मिल जाता है। तो ओवरव्यू वाले सेक्शन में आपको टीवीएल की रैंकिंग मिल जाती है। इस पर आप प्लेटफॉर्म वाइज भी सेलेक्ट कर सकते हो और ऑल ब्लॉकचेन के हिसाब से भी देख सकते हो। तो ऑल ब्लॉकचेन के हिसाब से लीडो जो है अभी टॉप पे है टीवीएल के हिसाब से, और मार्केट कैप टीवीएल का रेशो भी मिल जाता है। और मार्केट कैप टीवीएल का रेशो अगर एक से कम होता है उस केस में वो कॉइन अंडर वैल्यू के अंदर आता है। तो इस पर्टिकुलर रेशो के हिसाब से लीडो फाइनेंस का जो टोकन है वो अंडर वैल्यू आज के टाइम पे, ठीक है। तो ये मैट्रिक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। और कॉन्वेक्स में भी ये मैट्रिक्स देखते हो तो कॉन्वेक्स तो इससे भी ज़्यादा अंडर अंडर वैल्यू चल रहा है, ठीक है। तो इसके हिसाब से ये मैट्रिक्स काम आती है। टीवीएल का डेटा मतलब टोटल लॉक्ड वैल्यू, तो कितना अमाउंट लोगों ने डिपॉजिट किया है उस पर्टिकुलर प्रोटोकॉल में। तो लीडो में Liquid Staking का प्लेटफॉर्म में लोग आप इथेरियम डिपॉजिट करते हैं तो seven point six three billion dollar के इथेरियम लीडो में अभी डिपॉजिट किए गए हैं। वो फाइव मिलियन से ज़्यादा एक अमाउंट आता है इथेरियम का जो लीडो फाइनेंस के अंदर स्टेक है, और लीडो फाइनेंस के पास मार्केट शेयर ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट है स्टेकिंग का। सो ये सीन है लीडो फाइनेंस के साथ, इसलिए इसका टीवीएल ज़्यादा है। यहाँ पे फिर आप ब्लॉकचेन वाइज भी फिल्टर लगा सकते हो। इथेरियम का फिल्टर लगाया तो इथेरियम में सबसे टॉप पे आपको लीडो दिख रहा है। फिर आप बीएससी का लगा सकते हो, बीएससी पे पैनकेक स्वैप दिख रहा है, ट्रॉन का लगा सकते हो, पॉलीगन का लगा सकते हो। तो काफ़ी डिफरेंट यहाँ पे आपको ब्लॉकचेन नेटवर्क मिल जाते हैं। इसके हिसाब से आप ये सेलेक्ट करके पता लगा सकते हो कि इसका टीवीएल क्या चल रहा है। और मार्केट कैप टीवीएल के हिसाब से उनका कॉइन भी है, तो अगर एक के नीचे उसका रेशो चल रहा है तो वो अंडर वैल्यू अंडर वैल्यू के अंदर आता है। उस केस पे आप थोड़ा और रिसर्च करके अगर आप चाहो तो उसमें इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे देखनी है।
इसके बाद फिर चेन्स के हिसाब से देखोगे तो यहाँ पे आ, कौन से ब्लॉकचेन नेटवर्क पे कितना टीवीएल है वो डेटा यहाँ पे मिल जाता है। तो यहाँ पे इथेरियम में 26.7 बिलियन डॉलर के आसपास है और सेकंड नंबर पे ट्रॉन है। और इथेरियम का मार्केट शेयर ऑलमोस्ट काफ़ी ज़्यादा इस टीवीएल वाले सीन में DeFi के अंदर, और 65% से ज़्यादा मार्केट शेयर है यहाँ पे इथेरियम का, 60% से के आसपास मार्केट शेयर है। बाकी सारी चेन जो है ऑलमोस्ट 12-13 चेन है, उनके पास 40% मार्केट शेयर है। ठीक है, तो यहाँ पे किस टाइप से किसका परसेंटेज ऑफ मार्केट शेयर बढ़ा कम हुआ यहाँ पे ये चार्ट दिख जाता है और बाकी आप डेटा यहाँ पे चेक कर सकते हो। ठीक है, और इसके बाद फिर airdrops वाला सेक्शन वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो airdrops वाले सेक्शन में ऐसा है कि कौन-कौन से प्रोटोकॉल जिनका टोकन नहीं है और वो आगे जाके टोकन airdrop कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे स्पेकुलेशन ये लोग कर रहे हैं। यहाँ पे वो प्रोटोकॉल airdrop कर सकते हैं जिनका करंट ट्रैक्शन अच्छा है और जिनका करंट टीवीएल अच्छा है। कौन-कौन से लाइक कर सकते हैं मेरे हिसाब से मैं आपको भी बता देता हूँ। तो ये अराकिस फाइनेंस यील्ड कैटेगरी के अंदर आता है, इसका TVL 462 million dollar है। अराकिस फाइनेंस का मैंने एक बीच पे वीडियो बनाया था टॉप 10 टोकन airdrops के ऊपर, उसके अंदर इसको मैंने कवर भी किया था। तो सिंपल इसके अंदर आपको लिक्विडिटी ऐड करनी है और इजी है स्टेप्स, कोई हार्ड भी नहीं है, काफ़ी सिंपल है। तो ये आप एक बार करके देख सकते हो, उसका वीडियो मैं डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन में, आप चेक कर सकते हो। बट ये एक मेरे को भी लग रहा है कि इसका टीवीएल काफ़ी सही है, ट्रैक्शन काफ़ी सही है, तो यहाँ पे इसका airdrop आ सकता है। पोर्टल का airdrop भी आ सकता है, पोर्टल भी आप यूज़ कर सकते हो। DeFi सेवर कैसे यूज़ करना है उसका भी मैंने अलग से वीडियो बनाया है। तो DeFi सेवर का airdrop आने का चांसेस मेरे को काफ़ी हाई लग रहे हैं, और क्योंकि इंस्टा डैप जो है सिमिलर एप्लीकेशन है, उसका खुद का भी टोकन है, तो DeFi सेवर का जो रिसेंट ट्रैक्शन है वो इंस्टा डैप से ज़्यादा बेटर है। तो DeFi saver as a tool भी काफ़ी अमेजिंग है, DeFi मैनेजमेंट टूल है, तो इसका भी airdrop आ सकता है, ये भी आप देख लेना। इसका भी 138 मिलियन डॉलर के आसपास टीवीएल है। सेट प्रोटोकॉल भी काफ़ी सही है, तो इसको भी आप देख सकते हो। इसके अलावा तो ब्लर का तो आने वाला है ही, ये जनवरी एंड में आएगा ब्लर का, तो वो तो आने वाला ही है, वो तो फिक्स ही है। एचटेक का आने वाला है, एचटेक के ऊपर आपको वीडियो कई सारे मिल जाएंगे, लोगों ने बनाए हैं, और हो सकता है तो फ्यूचर में भी बना लूँगा, बट ऑलरेडी काफ़ी मिल जाएगी। crypto हिंदी के आप देख सकते हो, या फिर अयाज भाई के चैनल पे देख सकते हो, शिव के चैनल पे देख सकते हो, एचटेक के वीडियो आपको मिल जाएंगे। शेल प्रोटोकॉल का ऑलरेडी कंफर्म हो चुका है। इसके अलावा एन एफ टी फाइव का जो है airdrop आ सकता है, इसका भी आप एक बार देख सकते हो, उसके वीडियो भी मिल जाएंगे। नहीं होगा तो मैं इसका बना लूँगा। क्लिपर तो आपने यूज़ किया ही होगा, नहीं किया हो तो एक बार देख लेना इसको भी, इसका भी वीडियो काफ़ी मिल जाएगी, इसका भी airdrop आने के चांसेस काफ़ी सही है। पीका प्रोटोकॉल का airdrop आ ही सकता है, ये आपको मेरे हिसाब से पता ही होगा। और पीका प्रोटोकॉल काफ़ी यूज़ होता भी है, आपने यूज़ किया भी होगा, नहीं किया तो एक बार यूज़ इसको भी कर लेना। तो इस टाइप से ये पता चल जाता है कि कौन से किसके airdrop आने वाले हैं। तो ये मैंने अपने साइड से स्पेकुलेशन किया है, बट काफ़ी सही चांस है कि जो मैंने अभी प्रोटोकॉल के बारे में बताया वो airdrop फ्यूचर में कर सकते हैं। इसके अलावा सेकंड यहाँ पे ये मैट्रिक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि किसने कितना पैसा रेज किया, जिसके पास ज़्यादा फंड होता है वो आगे जाके टोकन भी लॉन्च कर सकता है। तो यहाँ पे एलिमेंट फाइनेंस ने 36 मिलियन डॉलर के आसपास दो साल पहले रेज किया था, तो इसको एक बार आप देख सकते हैं एलिमेंट फाइनेंस का प्रोटोकॉल क्या है, इसका क्या पता आ जाए। नोमेड ब्रीज जो है इसका तो हैक हो गया था बीच में, बट इसका भी airdrop आए नहीं आए वो फ्यूचर की बात है, इसमें कुछ पक्का नहीं कह सकते। थेटा नॉट्स फाइनेंस का आ सकता है, ऑप्शंस प्लेटफॉर्म है और काफ़ी सुना है मैंने इसके बारे में, इसके ऊपर वीडियो भी लोगों ने बनाया है। एटीन मिलियन डॉलर इसने भी रेज़ किया था। और इसके अलावा आपका नेस्टेड फाइनेंस का आ सकता है, नेस्टेड फाइनेंस का ये भी एक बार आप देख सकते हो, इसका भी आप जो प्रोडक्ट है वो लाइव है, प्रोटोकॉल लाइव है, उसको भी एक बार देखा जा सकता है। तो इस टाइप से आप देख सकते हो कौन से प्रोटोकॉल किस टाइप से है जिनका टोकन आगे लॉन्च हो सकता है, उसके हिसाब से क्या पता आपको फ्यूचर में airdrop भी मिल जाए। ठीक है, इसके बाद जो सेक्शन है वो ओरेकल्स का है, ओरेकल्स Data Oracles का है। उसमें कौन सा डेटा ओरेकल कितना वैल्यू सिक्योर किया है, कितने प्रोटोकॉल सिक्योर किया है, उसका डेटा मिल जाता है। चैनलिंक जो है टॉप पे two seventy, two thirty seven protocol secure किए। मेकर डाओ मेरे हिसाब से कंपाउंड फाइनेंस या आवे दो प्रोटोकॉल को ही सिक्योर करता है, इसके अलावा नहीं करता ज़्यादा, लाइक ओपन प्लेटफॉर्म नहीं है, ओपन डेटा ओरेकल प्लेटफॉर्म नहीं है। तो चैनलिंक जो है सबसे मेजर यहाँ पे है। फिर विंकलिंक जो है वो ट्रोन पे, बट इसे दो ही प्रोटोकॉल सिक्योर किया, तो अगेन मेजर ट्रैक्शन नहीं है। फिर आपका बैंड जो है उसने 21 किए और टी डब्ल्यू ए पी जो है वो 70 की है। तो टी डब्ल्यू ए पी के ऊपर थोड़ा सा रिसर्च किया जा सकता है, मैं भी इसके बारे में और रिसर्च करूँगा, क्योंकि 70 प्रोटोकॉल सिक्योर किए वो नंबर यहाँ पे मैटर कर रहे हैं, क्योंकि जितने ज़्यादा पार्टनरशिप होगी उतने ज़्यादा यहाँ पे ग्रोइंग डेटा ओरेकल है। और वैल्यू थोड़ी कम सिक्योर की है, बट ये आगे जाके इंक्रीज़ हो सकती है अगर ये नंबर इंक्रीज़ हो। बाकी total value secure ten billion dollar से ज़्यादा है चैन लिंक के पास, तो चैन लिंक तो ऑलमोस्ट यहाँ पे किल ही करता है, like almost eighty to eighty five percent market share उसके पास ही देखा जाए तो। तो ये इसके हिसाब से आप इसका भी पता लगा सकते हो डेटा ओरेकल वाले सीन में। उसके बाद फिर सेक्शन है फोक्स का। तो फोक्स के अंदर क्या है कि आ, ये जो जितने भी DeFi के प्रोटोकॉल है, जो टॉप के प्रोटोकॉल है, उनके ओपन सोर्स कोड होते हैं। कोड को फोर्क किया जाता है, हार्ड फोर्क किया जाता है या फिर शॉर्ट फोर्क किया जाता है, उसके हिसाब से नया प्रोटोकॉल बनाया जाता है। कई बार दूसरी चेन पे लोग लॉन्च करते हैं। जैसे यूनिस्वैप का जो फोक है वो कई सारे हैं, पैनकेक स्वैप भी मेरे हिसाब से यूनिस्वैप का ही फोक है, और यूनिस्वैप को कई बार फोक किया गया है, 373 बार फोक किया गया है। 373 जो प्रोटोकॉल्स है वो यूनिस्वैप की फोक्स है। तो यहाँ पे पैनकेक स्वैप देख लो, सुशी स्वैप देख लो, बाई स्वैप देख लो, वीवीएस फाइनेंस, क्विक स्वैप हो गया, स्पूकी स्वैप हो गया, जो भी आप देखोगे कि दूसरे चेन पे जो मेजर डेक्स है वो यूनिस्वैप के ही फोक है।
और यूनिस्वैप ने ही आ, सबसे पहले ए एम एम बनाया था। तो यहाँ पे होता क्या कि जो सबसे पहले कोई नई चीज़ you know introduce करता है मार्केट में, कोई नई प्रॉब्लम सॉल्व करता है, एक नया अप्रोच लाता है, जो इनिशियल उसको ट्रैक्शन मिल जाता है, लोग उसको फोक कर लेते हैं, वैसी वैसी सिमिलर प्रोडक्ट और भी चेन में लॉन्च कर देते हैं। तो वो यहाँ पे यूनिस्वैप के साथ हुआ, कंपाउंड के साथ हुआ, सैडल फाइनेंस के साथ हुआ। यूनिस्वैप के तो काफ़ी फोक्स हुए हैं, ओलंपस डाओ के भी 109 फोक्स हुए हैं। तो यहाँ से ये डेटा मिल जाता है। तो ये एक जनरल अवेयरनेस के लिए काम आता है, मतलब इससे आपको कोई ये नहीं पता चलेगा ये कॉइन बाई करना ये करना। It's not always about coin, it is sometimes कि आपको क्या पता चल रहा है इंडस्ट्री के बारे में, राइट। आपको आइडिया हो जाएगा कि इस टाइप की चीज़ें भी होती है। कई लोगों को पता भी नहीं होगा कि इस टाइप की चीज़ें भी होती है। हो सकता है आज लोगों को पता चल रहा हो कि यार ये फोक्स भी होता है इस टाइप से, यूनिस्वैप के इतने फोक्स भी हुए हैं, राइट। तो ये चीज़ अवेयरनेस के लिए पता होनी चाहिए, एक नॉलेज के लिए पता होनी चाहिए, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। उसके बाद आ गया टॉप प्रोटोकॉल्स। तो टॉप प्रोटोकॉल्स पे आप क्लिक कर सकते हो। तो टॉप प्रोटोकॉल्स के अंदर अलग अलग कैटेगरीज के अंदर कौन से टॉप प्रोटोकॉल्स है यहाँ पे ये पता चल जाएगा। DeFi के अंदर काफ़ी डिफरेंट कैटेगरीज है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। जैसे सबसे पहले Liquid Staking एक कैटेगरी है जिसपे लीडो जो है टॉप कर रहा है इथेरियम पे। सीडीपी कैटेगरी के अंदर मेकर डाओ टॉप करता कर रहा है, डेक्स में कर्व टॉप कर रहा है, लैंडिंग में आवे टॉप कर रहा है, यील्ड के अंदर कॉन्वेक्स फाइनेंस टॉप कर रहा है, ब्रिज के अंदर डब्ल्यू बी टी सी टॉप कर रहा है, सर्विस के अंदर इंस्टाडेप टॉप पे चल रहा है, एल्गो स्टेबल्स में फ्लेक्स टॉप कर रहा है, यील्ड एग्रीगेटर में यन फाइनेंस कर रहा है, डेरिवेटिव में डी वाई डी एक्स कर रहा है, सिंथेटिक्स में सिंथेटिक्स कर रहा है। तो ये डिफरेंट कैटेगरीज है, इनका आइडिया होना आपको काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि DeFi में लोग को पूछते हैं DeFi क्या होता है, भाई ये डेक्स होता है या लैंडिंग बोरिंग होती है, तीन चार चीज़ें पता होती है। बड़े से बड़े को तीस बार का होता है, अपने आप को DeFi एक्सपर्ट समझते हैं, अपने आप को वेब थ्री एक्सपर्ट समझते हैं, या फिर आपके जो भी crypto इन्फ्लुएंसर है, crypto क्रिएटर जिनको आप फॉलो करते हो, उनको कभी ऐसे पूछना है सर DeFi में कितनी कैटेगरी होती है, दस कैटेगरी के नाम बताओ, नहीं बता पाएंगे, राइट। और ये सब डेटा अवेलेबल है, ये सब डेटा DeFILlama में, DeFILlama खुद ही आपको बता रहा है, बट लोग मेहनत थोड़ी नहीं करते, इतनी मेहनत कौन करे, राइट। तो वो वाली बात है, और आप उनके भरोसे रहते हो क्या वो हमको बताएंगे, इसलिए आप, आप खुद ही वो मेहनत करो, खुद ही अवेयर हो जाओ, खुद ही हर चीज़ का पता लगाओ। आप उनको आगे से बताओ कि सर आप जो लोगों को गोलियां दे रहे हो वो बात नहीं है, सही हकीकत ये है, तब आएगा मज़ा। इसलिए मेरी कोशिश रहती है कि मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन अपनी साइड से दे दूं, ताकि आप खुद सेल्फ अवेयर बनो, खुद इतने वेल इन्फॉर्म हो जाओ कि आपको कोई भी बेवकूफ़ नहीं बना सके और आप अपने डिसीजन खुद अपने दम पे ले सको। ठीक है, तो ये सारी कैटेगरीज आप देख सकते हो, डीप में जाके सबको रिसर्च कर सकते हो, सबके बारे में पढ़ो और पता चलेगा कि कौन कौन सी कैटेगरी में क्या क्या यूज़ केस है you know DeFi का, तो उससे और पता चलेगा। ठीक है, तो ये यहाँ पे डेटा आपको पूरा मिल जाता है। अलग अलग ब्लॉकचेन नेटवर्क के हिसाब से सारे प्रोटोकॉल आपको पता चल जाता है कौन से कैटेगरी के अंदर कौन सा प्रोटोकॉल टॉप पे है। इसके बाद फिर आपका टोकन यूजेज का है, ये भी काफ़ी सही मैट्रिक्स है, नया ऐड किया है इन्होंने रिसेंटली। और ये डेटा कई बार क्या ना अपडेट होता रहता है, कई बार हो सकता है कुछ प्रोटोकॉल मिसिंग है तो ये अपडेट करते रहते हैं, इवॉल्व होता है ये प्लेटफॉर्म, रोज़ यहाँ पे अपडेट होता है। इसके लिए कई बार हो सकता है कि आपको कुछ नहीं मिल रहा हो सकता है बाद में मिल जाए, तो उस चीज़ का आपको थोड़ा ध्यान रखना है। और कई बार डेटा थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी होता है, तो वो भी थोड़ा सा आपको देखना होगा। तो मतलब वो इनएक्यूरेसी प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा मेजर नहीं है DeFILlama के साथ, बट कुछ तो है, आप हंड्रेड परसेंट डेटा पे रिलाई नहीं कर सकते।
लाइक 98% तक कर सकते हो, 2% थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है। वो चीज़ आप थोड़ा सा माइंड में रख के ये डेटा गो थ्रू करना। बट फिर भी as compare to other platform काफ़ी सही data accuracy DeFi Llama maintain करता है। कॉइन मार्केट कैप से तो काफ़ी सही करता है, कॉइन मार्केट कैप पे तो 70% डेटा एक्यूरेसी भी नहीं है, 30% डेटा सब गड़बड़ ही है उसमें, तो उसमें तो कभी रिलाई करना ही नहीं चाहिए। इथेरियम यूजेज इन प्रोटोकॉल्स का अगर ये डेटा देखें तो सबसे ज़्यादा इथेरियम कौन से प्रोटोकॉल में यूज़ हो रहे हैं, लीडो में हो रहे हैं नो डाउट, मेकरडाओ, आवे, कर्व, उसके बाद कॉइनबेस, रैप्ट, स्टेक, ईथर। तो इसके हिसाब से यहाँ पे आपको लिस्ट मिल जाएगी, तो ये आपको पता चल जाएगा इथेरियम का यूजेस कौन कौन से प्रोटोकॉल में कितना हो रहा है। इसके बाद यहाँ पे कैटेगरीज है, तो कैटेगरीज वाला सेक्शन मैंने जैसे अभी बताया था कि DeFi में काफ़ी अलग अलग कैटेगरीज होती है, ऑलमोस्ट 31 कैटेगरीज होती है। तो ये सेक्शन आप पूरा एक बार गो थ्रू करना और ये कौन कौन सी कैटेगरीज क्या क्या करती है उनका डिस्क्रिप्शन यहाँ पे थोड़ा सा लिखा हुआ है, तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा कौन कौन से प्रोटोकॉल है। तो सब पे एक एक क्लिक करके देखना तो आपको और पता चलेगा कौन से कैटेगरी में कौन से प्रोटोकॉल टॉप के हैं। आपका इंसाइट और अच्छा बनेगा और आपका नॉलेज बढ़ेगा, अल्टीमेटली वो काम आएगा फ्यूचर में। जब भी आप इन्वेस्टमेंट करोगे या फिर कुछ भी सीखोगे या फिर कुछ अपॉर्चुनिटी हंट करोगे तो ये चीज़ें सब काम आने वाली है। नॉलेज कभी बेकार नहीं जाता, व्यर्थ नहीं जाता, जितना मिल रहा है आने दो, राइट। तो इसलिए नॉलेज के पीछे भागो, नॉलेज को चेस करो, फ्यूचर में काफ़ी काम आएगा। सेकंड यहाँ पे डैशबोर्ड, जो मेजर डैशबोर्ड है वो यील्ड्स का है, और यील्ड्स के अंदर जैसे एनुअल यील्ड वगैरह मिलता है DeFi के अंदर, तो उसका डेटा यहाँ पे पूरा मिल जाता है। सबसे पहले पूल्स का है, तो पूल्स के अंदर आप सारे डिफरेंट पूल्स देख सकते हो। और जैसे यहाँ पे एस टी ई टी एच का जो पूल है उस पर फोर पॉइंट नाइन परसेंट के आसपास ए पी वाई चल रही है, जिस पे सबसे ज़्यादा टी वी एल है। फिर जो बी टी सी का पूल है जस्ट लैंड पे, उस पर पॉइंट जीरो थ्री परसेंट की ए पी वाई मिल रही है। बी टी सी पे देखो कितना कम इंटरेस्ट यहाँ पे ऑफर हो रहा है, सी बी ई टी एच पे इतना हो रहा है, तो इसके हिसाब से आप देख सकते हो किस पे कितना हो रहा है। रॉकेट पूल पे eight point six six percent के आसपास ए पी आर है, वो काफ़ी सही है भाई, ये तो काफ़ी हाई हो गई। तो ये यहाँ पे सीन ऐसा चल रहा है। और G L P G M X पे ये भी लोग काफ़ी स्टेक करते हैं, थर्टी परसेंट के आसपास है। तो ये पूरा डेटा यहाँ पे मिल जाता है कि इस पे कितनी ए पी आर वगैरह वो आप चेक कर सकते हो, और अगर DeFi में आप इन्वॉल्व हो तो उसके हिसाब से आप पोजीशन भी बिल्ड कर सकते हो। कि बस स्टेबल कॉइन के पूल्स पे किस टाइप से A P I, A P Y मिल रही है वो डेटा यहाँ पे पूरा मिल जाता है। तो उस पर फाइव परसेंट के आसपास यू एस डी टी पे मिल रहा है, वो सबसे हाईएस्ट है। और या स्टेबल कॉइन पे यही हाईएस्ट है, बाकी तो वन परसेंट टू परसेंट के आसपास वेरी कर रहा है। इसके बाद प्रोजेक्ट्स के अंदर वो जो यील्ड जनरेटिंग प्रोजेक्ट्स है उनका डेटा मिलता है पूरा। तो लीडो है, मेकरडाओ, रेडियम, ये सब इनका लिस्टिंग यहाँ पे है, किस पे कितनी टी वी एल है वो भी यहाँ पे आपको पता चल जाएगी, ठीक है। इसके बाद हलाल का जो ऑप्शन है वो हलाल डेक्स जो है, तो ये तो थोड़ा अलग ही फंडा है हलाल वाला, इसके बारे में मुझे ज़्यादा पता भी नहीं है तो मैं इस पर कमेंट नहीं कर सकता। इसके बाद डेक्स मेटा एग्रीगेटर जो है वो उन्होंने रिसेंटली लॉन्च किया है। तो यहाँ पे आप काफ़ी कम प्राइस में you know swap कर सकते हो। ये एग्रीगेटर है, ये रेट मैच करता है, कहाँ पे स्वैपिंग की फ़ीस कम लगती है, वहाँ पे आपको स्वैपिंग के ऑप्शन प्रोवाइड करके देता है। तो ये काफ़ी सही है और ये मेरे हिसाब से यूज़ कर सकते हो क्योंकि DeFILlama का टोकन भी आ सकता है। तो airdrop के लिए ये आप यूज़ करना स्टार्ट कर लो साथ में साथ। तो इसको एक बार यूज़ करके देख लेना, एक बार एग्रीगेटर को यूज़ करके दो तीन स्वैप कर लेना अलग अलग चैन पे, और उससे यार मल्टी चेन है, देखो कितने सारे चेन सपोर्ट करता है, तो ये थोड़ा सही है उसके हिसाब से, क्या पता airdrop भी आपको मिल जाए, ठीक है। और इसके बाद देखते हैं सी एक्स ट्रांसपेरेंसी का। तो सी एक्स ट्रांसपेरेंसी में किसके पास कितना रिजर्व है वो डेटा मिल जाता है एक्सचेंज का। तो बाइनेंस का, बिटफिनेक्स, ओके एक्स, सारे एक्सचेंज यहाँ पे लिस्टेड है। बाइनेंस पे सिक्सटी फोर बिलियन डॉलर के एसेट है, क्लीन एसेट 51 बिलियन डॉलर के आसपास है। क्लीन एसेट मतलब जो उनके कॉइन के अलावा जो एसेट है, B N B, B U S T के अलावा एसेट है, वो 51 बिलियन डॉलर के आसपास है। इनफ्लो कैसा है, आउटफ्लो कैसा है, ये पता यहाँ पे चल जाता है। तो इनफ्लो ज़्यादा है, मतलब और भी लोग डिपॉजिट कर रहे हैं बाइनेंस पे, वो काफ़ी सही है। फ्लो बढ़ता है तभी बाय जो एक्सचेंज है वो थोड़ा हेल्दी रहता है। तो बाइनेंस पे अभी भी लोगों का ट्रस्ट है, यहाँ पे पता चल रहा है। सेवन डेज में इनफ्लो बढ़ा है और वन मंथ के हिसाब से भी इनफ्लो बाइनेंस पे बढ़ा है। और यहाँ पे आपको वॉल्यूम भी पता चल जाता है, स्पॉट वॉल्यूम बाइनेंस का काफ़ी ज़्यादा है, टेन बिलियन डॉलर के आसपास है। बाकी तो आसपास भी नहीं है भाई, हालत ख़राब है सबकी। ओके एक्स को देखो, ओके एक्स से दस गुना ज़्यादा स्पॉट वॉल्यूम बाइनेंस लेके बैठा है। और 24 फोर आवर्स का ओपन इंटरेस्ट बाइनेंस पे काफ़ी ज़्यादा है, seven point six billion dollar के आसपास। उसके बाद ओके एक्स है, तो लाइक टॉप सेकंड टॉप पे बाइनेंस है, सेकंड पे ऑलमोस्ट ओके एक्स आ गया, यही मान सकते हैं। इसके बाद वॉल्यूम का डेटा आता है तो डेक्स का किस पे कितना वॉल्यूम है वो यहाँ पे मालूम पड़ जाता है। यूनिस्वैप पे वॉल्यूम सबसे ज़्यादा है, चौबीस घंटे का टू बिलियन डॉलर के आसपास है। उसके बाद कर्व पे, उसके बाद पैनकेक स्वैप पे। पैनकेक स्वैप पे यूजर्स ज़्यादा है, बट सब यूजर्स सारे वैसे है बहुत छोटे अमाउंट वाले हैं, तो ज़्यादा बड़ा ट्रांजेक्शन करते ही नहीं है। और गैस फीस वैसे भी पैनकेक पे कम लगती है, तो इतना ज़्यादा you know volume पे अमाउंट बड़ा नहीं दिखता, अमाउंट काफ़ी छोटा है लाइक you know, क्योंकि गैस फीस का काफ़ी फ़र्क है। इथेरियम पे गैस फीस ज़्यादा है, यूनिस्वैप लोग यूज़ भी करते हैं, इसलिए जो पॉलीमर टू बिलियन डॉलर से ज़्यादा है, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ हमको पता लग रही है। बाकी यहाँ पे टी वी एल वगैरह सब यहाँ पे मालूम पड़ जाता है, कम्युलेटिव वॉल्यूम वगैरह सब यहाँ पे डेटा आपको डेक्स का मिल जाता है। फिर डेक्स वॉल्यूम बाई चेन के अंदर कौन सी चेन पे कितना वॉल्यूम है, तो ये वीकली चेंज भी काफ़ी आया है इथेरियम पे। इथेरियम की चेन पे 90% के आसपास डेक्स पे एक्टिविटी बढ़ी है। बी एस सी पे 30% ही बढ़ी है, इथेरियम पे ज़्यादा बढ़ी, अवालांचे पे 95% बढ़ी है, वो भी काफ़ी सही मैट्रिक्स यहाँ पे दिख रही है। तो इस टाइप से ये आप ट्रैक कर सकते हो किस पे कितनी एक्टिविटी राइज हो रही है, क्योंकि डेक्स पे एक्टिविटी राइज होना भी एक काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव फैक्टर होता है। अल्टीमेटली ब्लॉकचेन नेटवर्क की ग्रोथ इन सब पे डिपेंड करती है, DeFi पे करती है, एनएफटी पे करती है। और DeFi का सबसे मेजर जो वॉल्यूम आता है वो डेक्स से आता है, राइट। तो डेक्स पे एक्टिविटी बढ़ रही है, मतलब वो ब्लॉकचेन नेटवर्क काफ़ी सही चल रहा है, वहाँ पे लोग काफ़ी पार्टिसिपेट कर रहे हैं, काफ़ी इंटरेस्ट है वहाँ पे, उसका नेटवर्क यूजेज बढ़ रहा है, उसका रेवेन्यू ज़्यादा बढ़ रहा है, उसका फीस ज़्यादा जनरेट हो रहा है, अल्टीमेटली वो काफ़ी सही शेप में है, तो उससे वो पता चलता है। तो इथेरियम की ग्रोथ तो वापस हो ही रही है, वीकली चेंज इथेरियम की काफ़ी सही है और बीएससी की भी सही है, बट थर्टी परसेंट है, थोड़ा इथेरियम का ज़्यादा है, तो इसके हिसाब से यहाँ पे ये चीज़ पता चल जाती है। इसके बाद फीस और रेवेन्यू का भी सेक्शन यहाँ पे डाला है, तो कौन से चेन ने और कौन से डेप्स ने कितना रेवेन्यू जनरेट किया, यूजर से कितनी फीस जनरेट की, थर्टी डेज़ की कितनी फीस जनरेट की, सेवन डेज़ की कितनी फीस जनरेट की, वो सब पता चल जाता है। यूनिस्वैप तो डैप में लाइक टॉप ही करता है, ग्यारह मिलियन डॉलर की फीस सेवन डे में जनरेट की है और थर्टी डे में ट्वेंटी फाइव मिलियन की, मतलब पिछले सेवन डे में काफ़ी वॉल्यूम आया, उसके हिसाब से फीस यहाँ पे ज़्यादा जनरेट की है। तो ये डेटा आपको मिल जाता है, ओपन सी, लीडो, बी एस सी सबका ही मिल जाता है, सारे डेप्स का मिल जाता है और सारे चेन्स का मिल जाता है और चेन के हिसाब से आप उनको फिल्टर लगा के भी देख सकते हो। तो ये डेटा भी इंपॉर्टेंट है कहीं ना कहीं, ये फंडामेंटल स्ट्रेंथ को बताता है कि किस चेन में कितनी ज़्यादा फंडामेंटल स्ट्रेंथ है, कौन से डेप्स पे कितनी ज़्यादा फंडामेंटल स्ट्रेंथ है, राइट, कौन से डेप्स को लोग कितना यूज़ करना पसंद करते हैं, कौन से डेप्स पे कितना रेवेन्यू आ रहा है। तो ये रेवेन्यू आएगा तभी जाके वो डेप्स का आगे जाके सस्टेनेबल ग्रोथ हो पाएगा, इसलिए ये मैट्रिक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और टोकन टर्मिनल भी डेटा सब प्रोवाइड करता है, तो उसके बारे में मैंने अलग से वीडियो बनाया था, वो भी आप वीडियो एक बार चेक कर लेना, उसमें कुछ और एडिशनल डेटा भी है तो वो कहीं ना कहीं हेल्प करता है। और फंडामेंटल एनालिसिस के अंदर सारी चीज़ें कहीं ना कहीं आपको इंक्लूड करनी चाहिए, उससे आपका इंसाइट और अच्छा बनता है। बाद जो सेक्शन है वो रेस का है, तो रेस के अंदर फंडिंग का पूरा आपको डेटा मिल जाता है। तो टोटल अभी तक ब्लॉकचेन crypto स्पेस पे 4033 फंडिंग राउंड्स हुए, उसमें 91 बिलियन डॉलर के आसपास फंडिंग हुई है। और कौन से चेन में कितनी हुई है उसका भी आप पता लगा सकते हो। और यहाँ पे फंडिंग अभी थोड़ी सी ड्राई चल रही है, राइट। इसका चार्ट आपको दिख रहा है आप पूरा। दिसंबर दो नवंबर 2021 में टॉप किया था चार्ट, उस टाइम पे फंडिंग जो थी सेवन बिलियन डॉलर के आसपास पहुंच गई थी। अभी जो फंडिंग जो चल रही है आ, इस साल तो 138 मिलियन डॉलर के आसपास ही हुई है और लास्ट मंथ जो है 720 मिलियन डॉलर के आसपास। तो ये थोड़ा सा डिक्लाइनिंग है, अभी फंडिंग इंटरेस्ट थोड़ा कम जा रहा है, राइट, इससे ये पता चल रहा है। और ये बात सही भी है, वीसी अभी हाल फिलहाल बेयर मार्केट चल रहा है और एफटीएक्स के इवेंट के बाद थोड़ा सा वो you know थोड़ा अलर्ट हो गए, इतना ईजिली फंड नहीं कर रहे, तो थोड़ा सा यहाँ पे ड्राई पीरियड चल रहा है फंडिंग वाले गेम में। बट जैसे ही मार्केट रिकवर करेगा तो फंडिंग वाला सीन वापस सही हो जाएगा। और फंडिंग इंपॉर्टेंट है, फंडिंग होती है इंडस्ट्री में तभी इंडस्ट्री ग्रो होती है, तभी वेब थ्री का अच्छे से राइज होगा। फंडिंग होगी तभी जाके प्रोडक्ट अच्छे बनेंगे, तभी जाके उनकी मार्केटिंग होगी, तभी जाके बड़ा यूजर बेस को टारगेट कर पाएंगे। इसलिए funding is very important, it is very essential for the growth of this industry. और ये डैशबोर्ड काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इसमें रिसेंटली जो प्रोजेक्ट ने फंड उठाया उनकी सारी डेटा आपको मिल जाता है और कौन से सेक्टर से बिलोंग करते हैं, कौन सा राउंड उठाया है, राइट, वो सब आपको पता चल जाता है। तो यहाँ पे देखो रिसेंटली इंटेला एक्स करके था, इसने गेमिंग वेब थ्री गेमिंग का है, तो 12 मिलियन डॉलर का फंड रेज किया है। तो यहाँ से आपको इंसाइट लग जाता है, आप ट्रैक कर सकते हो इन प्रोजेक्ट को, प्रोजेक्ट के साथ इनिशियल स्टेज में जुड़ सकते हो। फंडिंग रेज करते हैं तो ये डिस्कॉर्ड कम्युनिटी वगैरह भी बनाते हैं, तो किसी का टोकन लॉन्च हो सकता है, किसी का एनएफटी लॉन्च हो सकता है। तो अगर आपने इनमें से इस डेटा को सही यूज़ कर लिया, ये पता लगा लिया कि यार इसके पास फंड है, इसकी टीम अच्छी है, ये अच्छा वेब थ्री गेम है, या अच्छा एनएफटी मार्केट प्लेस है, या अच्छा डेक्स है, या अच्छा you know crypto platform है, जो भी है, आपको एक बार पता चल गया उसके बारे में, आप उसके डिस्कॉर्ड में ज्वाइन हो गए, उसके कम्युनिटी के साथ इन्वॉल्व होना स्टार्ट हो गए, तो जितना जल्दी अर्ली जुड़ोगे ना उतना फ़ायदा होता है। इसलिए ये डेटा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फंडिंग वाला अगर आप प्रॉपर ट्रैक करते हो, सही प्रोजेक्ट को पहले से जान लेते हो कि ये प्रोजेक्ट आगे जाके बड़ा हो सकता है, इसके बाद अच्छा पैसा है, और उसमें आप अर्ली स्टेज पे ज्वाइन हो जाते हो तो कहीं ना कहीं आपको काफ़ी हेल्प कर सकता है, राइट। तो ये सारी अल्फ़ा है भाई, ये सारे अल्फ़ा है, ये अल्फ़ा आपको पिक करना आना चाहिए और एक बार ये सब अल्फ़ा आपने सही से पिक कर लिए तो आपका काफ़ी अच्छा यहाँ पे ग्रोथ हो सकता है, राइट। अगर करियर हिसाब से भी देखते हो तो कहीं ना कहीं कम्युनिटी वाले रोल में आप इन्वॉल्व हो सकते हो, आप अर्ली ज्वाइन हो सकते हो, अर्ली आपको पता चला तो अर्ली स्टेज पे एनएफटी में आप वाइट लिस्ट हो सकते हो, किसी का एनएफटी लॉन्च हो रहा है तो टोकन airdrop होने वाला तो अर्ली ज्वाइन हो गए तो आपके चांसेस बढ़ेंगे कि आपको airdrop मिले। तो जितना ज़्यादा अर्ली आप ज्वाइन होते हो crypto वेब थ्री के सीन में उतना फ़ायदा होता है। कोशिश करो कि जल्दी अल्फ़ा को पहचानो और जल्दी जितना जल्दी हो सके इस प्रोजेक्ट के साथ ज्वाइन हो तो कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा होगा। तो ये जो dashboard है वो काफ़ी अच्छा है और इस पर आप ये भी देख सकते हो कौन से वीसी फंड ने फंड किया है, तो उसके हिसाब से जो बड़े वीसी फंड है, कॉइन बेस हो गया आपका, ये आ, आपका पेंटेरा हो गया, ये सब बड़े वीसी फंड है, एनिमो का ब्रांड्स हो गया, तो ये उसके हिसाब से आप देख सकते हो। तो जो जहाँ पे बड़े वीसी फंड ने बैकिंग की है, वाई कॉम्बिनेटर हो गया, तो वहाँ पे चांसेस अच्छा होता है कि वो प्रोजेक्ट आगे अच्छा कर सकता है क्योंकि बड़े लोगों ने उसको बैक किया है। तो उसके हिसाब से कहीं ना कहीं वो एक आप इंसाइट बना सकते हो कि हाँ यहाँ पे कुछ अच्छा हो, अच्छा हो सकता है, वहाँ पे इन्वॉल्व होने की कोशिश कर सकते हो। जो dashboard है वो स्टेबल्स का है, तो स्टेबल्स के dashboard में आप ओवरव्यू में देख सकते हो कौन से स्टेबल में किस टाइप से वैल्यू लॉक्ड है। तो टेथर में जो वैल्यू लॉक्ड है वो सिक्सटी सिक्स बिलियन डॉलर के आसपास है और इसके बाद यूएसडीसी है, उसके बाद बी यूएसडी है और चेन्स के हिसाब से भी आप देख सकते हो तो इथीरियम ही डोमिनेट कर रहा है। उसके बाद फिर ट्रॉन पे काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है सेकंड पे, और तीसरा बीएससी पे। तो यहाँ पे स्टेबल ट्रॉन पे यूएसडीटी का you know काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे शेयर रहता है, तो 94% के आसपास यूएसडीटी जो है ट्रॉन के ऊपर ही है। तो इथेरियम और ट्रोन जो है वो फर्स्ट सेकंड है, थर्ड पे बीएससी है। तो सोलाना पे 1.82 बिलियन डॉलर के आसपास है, थोड़ा सा कम है, अभी कम हुआ होगा रिसेंटली। और बाकी यहाँ पे स्टेबल पे सेवन डे का चेंजेस देखोगे तो ऑप्टिमिज्म की मैट्रिक्स काफ़ी सही है, ऑप्टिमिज्म पे लोग ज़्यादा डिपॉजिट कर रहे हैं और टेरा क्लासिक पे भी कर रहे हैं, तो ऑप्टिमिज्म वैसे काफ़ी सही है। टेरा क्लासिक को तो मैं इतना मानता नहीं हूँ क्योंकि वो सॉर्ट ऑफ मीम टाइप ही है, अभी कोई ज़्यादा उसका मतलब है नहीं। और सेलो में भी काफ़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पे राइस देखने को मिला है, लाइक हाईएस्ट राइस जो है सेवन डे में सेलो में भी दिखा है। इसके बाद जो dashboard है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आज के टाइम में, उस dashboard का नाम है ए टी एच Liquid Staking. तो अभी Liquid Staking का पूरा वॉर चल रहा है प्रोटोकॉल के बीच पे, राइट, क्योंकि बड़ा मार्केट शेयर जो है यहाँ पे इथीरियम का अभी वैकेंट है देखा जाए तो 14% के आसपास इथीरियम की सप्लाई स्टेक हुई है और ये आगे जाके ये रेशो काफ़ी बढ़ने वाला है। तो यहाँ पे सबके लिए मौका है। लीडो जो है क्लीन विनर है अभी तो 73% मार्केट शेयर के साथ, बट और भी जो प्रोटोकॉल है वो कुछ ना कुछ इनोवेशन कर रहे हैं, ए पी आर हाई प्रोवाइड कर रहे हैं और पूल्स वगैरह भी अपना स्टेकिंग भी प्रोवाइड कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे कंपटीशन काफ़ी टाइट होने वाला है। तो टॉप फाइव के अंदर लीडो है, कॉइनबेस, रैप, स्टेक, E T H, E T H है, रॉकेट पूल है, स्टेक वाइज है और फ्रैक्स इथर है। स्टेक वाइज 1.26% है, तो इसको फ्रैक्स इथर तो टेक ओवर कर ही लेगा। फिर रॉकेट पूल और यहाँ पे फ्रैक्स इथर का कंपटीशन काफ़ी सही होने वाला है। फिर देखते हैं कौन यहाँ पे आगे जाता है। उसके बाद फिर जो सेकंड होगा और लीडो तो फर्स्ट है ही है, उनके बीच में कंपटीशन होगा, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो यहाँ पे एल एस डी का जिनके टोकन टिकर है वो यहाँ पे पता चल रहा है किस पे कितना टी वी एल है, वो यहाँ पे इस डेटा से मालूम पड़ रहा है और यहाँ पे मार्केट शेयर का मालूम पड़ ही रहा है। और सेवन डे में चेंजेस के हिसाब से फ्रैक्स ईथर में काफ़ी चेंज आया। सेवन डे में ट्वेंटी फोर परसेंट के आसपास यहाँ पे डिपॉजिट्स हुए हैं और थर्टी डे के हिसाब से भी इसका सबसे हाईएस्ट है। फ्रैक्स ईथर जो है सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग एल एस डी है आज के टाइम पे। और बाकी यहाँ पे ई टी एच पैक जो है वो यहाँ पे पता चल रहा है कि ई टी एच के अगेंस्ट किस टाइप से वैल्यू इनकी है। तो लीडो फाइनेंस का जो एल एस डी है, एस टी ई टी एच, उसमें उसकी जो प्राइस है वो इथेरियम के प्राइस से minus point three one percent नीचे है। और इसकी coin base wrapped E T H का देखोगे तो minus two point three four percent के आसपास है। और रॉकेट पूल के जो एल एस डी है आर ई टी एच की price plus one point one seven percent के आसपास है। तो इसकी ज़्यादा है, इसका ये प्रीमियम पे है, बाकी सब डिस्काउंट पे है। पैक प्रॉपर नहीं रहता कभी, जनरली ऐसा नहीं होता कि वो प्रॉपर पैक रहे इथेरियम की प्राइस से, ऊपर नीचे होता है, कई बार प्रीमियम पे होता है, कई बार डिस्काउंट पे होता है। और सबसे ज़्यादा डिस्काउंट पे जो है वो बिट फ्रॉस्ट का स्टेकिंग वाला है और प्रीमियम पे अकेला जो है वो रॉकेट पूल है, ठीक है। तो इसके हिसाब से आप ये चीज़ भी देख सकते हो कि Liquid Staking के ऊपर मैंने अलग से वीडियो बनाया, अगर आपको पता नहीं क्या होता है Liquid Staking और क्यों ये सबसे बड़ा नैरेटिव हो सकता है आने वाले टाइम पे, तो वो वीडियो बिल्कुल आप देखना, और वो देखना काफ़ी ज़रूरी भी है क्योंकि अल्टीमेटली अगर आपको अच्छे कॉइन में इन्वेस्टमेंट करना है और शॉर्ट टर्म ट्रेड लेनी है अच्छी, तो एल एस डी के बारे में पता होगा। तो एल एस डी अभी ने, नेक्स्ट नैरेटिव है, ए आई के बाद में जो नया रिसेंट नैरेटिव आया वो यही है, एल एस डी वाला ही है, Liquid Staking वाला ही है। तो यहाँ पे ई टी एच Liquid Staking को हमने यहाँ पे कवर कर लिया। इसके बाद इसके कुछ टूल्स वगैरह भी है तो वो भी आप सब देख सकते हो। dashboard जो है वो सारे मैंने डिस्कस कर ही लिए और ये dashboard सारे काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो dashboard है वो ई टी एच Liquid Staking का है, अभी उसको आपको ट्रैक करना है। और ये रेजेस का जो है वो करना है, अल्फ़ा के लिए करना है। और वॉल्यूम का इतना नहीं करो तब भी चलेगा, लिक्विडेशन का इतना ज़रूरी नहीं है। सी एक्स ट्रांसपेरेंसी आप चाहो तो कर सकते हो, अगर एक्सचेंज की हेल्थ को आपको ट्रैक करना है तो ये कर सकते हो। और डेक्स मेटा एग्रीगेटर यूज़ करो, आगे जाके airdrop मिल सकता है। DeFi के अंदर आप airdrops वाला सेक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको ट्रैक करो। इसके अलावा टॉप प्रोटोकॉल्स का एक बार देख लो। इसके अलावा कैटेगरीज आपको पता होनी चाहिए। ओवरव्यू आप देख, देखते रहो DeFi का, तो आपको पता चलेगा किस पे कितना टीवीएल चल रहा है। तो इसके हिसाब से ये सारा dashboard आप चेक कर सकते हो। और सारा कुछ मैंने ऐसे बता ही दिया, और इसको कैसे यूज़ करना है, कौन सा डेटा क्या करता है, वो भी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई समझ में नहीं आया तो मेरे को कमेंट में आप पूछ सकते हो, तो मैं अपने टाइम के हिसाब से आपको रिप्लाई कर दूंगा। So that is all from my side in this video. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। चैनल पे और भी काफ़ी एक्साइटिंग और काफ़ी इंसाइटफुल कंटेंट मैंने बनाया है, DeFi, N F T, crypto, web three सबके ऊपर बनाया है। काफ़ी अलग अलग प्लेलिस्ट आपको मिलेगी, आप चेक करो। अगर आपको ऐसा है ना कि कुछ सीखना है तो आपके लिए ये चैनल सबसे बेस्ट है, और किसी चैनल पे इतना कुछ सीखने को नहीं मिलेगा जितना आपको इस चैनल पे मिलेगा। तो अगर आप यहाँ पे आ ही गए हो तो उसका सही यूज़ करो और सब्सक्राइब करो ताकि और भी कंटेंट आपको मिले, और बेल आइकन पे क्लिक करो ताकि फ्यूचर में और भी वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहे। मिलते रहे वीडियो में जल्दी। Thank you.